एक और बड़ी खबर क्यों रुक करेंगे, बड़ी जानकारी इस बीच आ रही है, वो आपको बता दें। बड़ी खबर हरियाणा की राजनीति से जुड़ी आ रही है, बड़ी जानकारी, और वो ये कि Kuldeep Bishnoi की कार्यकर्ताओं के साथ बड़ी बैठक हुई है। ऐसे समय में जब हाल फिलहाल राज्यसभा चुनाव में पूरा सियासी गणित जो था कांग्रेस का वो बिगड़ गया और उसको बिगाड़ने का श्रेय किसे जाता है ये अभी आधा अधूरा ही पता है, क्योंकि Kuldeep Bishnoi जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की, लेकिन एक वोट जो कैंसिल हुआ वो अभी तक किसी के सामने जो है उसका नाम नहीं आया है, लेकिन रिपोर्ट जो है विवेक बंसल द्वारा वो पहुंचा दी गई है पार्टी आला कमान तक, लेकिन नाम उजागर नहीं हुआ है। तो भविष्य की राजनीति पर कार्यकर्ताओं के साथ चर्चा जो है Kuldeep Bishnoi करते दिखे, तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं और जल्द कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं Kuldeep Bishnoi, इस बात के संकेत उन्होंने दिए। जब उनसे पूछा गया कि आगे की उनकी रणनीति क्या होगी तो उन्होंने कहा कि देखिए 16 जून को मैं बताऊंगा कि आखिर क्या बड़ा फैसला जो है हम ले रहे हैं, लेकिन कार्यकर्ता अपने कार्यकर्ताओं के साथ आज जब बातचीत हुई है, कार्यकर्ताओं ने Kuldeep Bishnoi से कहा है कि आप जो भी फैसला लेंगे हम आपके साथ खड़े हैं, हमें वो मंजूर होगा। तो तस्वीरें हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, तमाम कार्यकर्ताओं के बीच में Kuldeep Bishnoi मौजूद यहाँ पर रहे, उनसे बातचीत की, आगे की रणनीति यहाँ पर बनाई गई किस तरीके से, लेकिन जो भी फैसला होगा उनका कहना है हरियाणा की राजनीति में एक बड़ा फैसला जरूर होगा। तो अब फिलहाल क्या स्थिति रहती है Kuldeep Bishnoi को लेकर, उनका क्या रोल हरियाणा की राजनीति में अब आगे रहने वाला है, वो यहाँ पर देखना जरूर होगा, क्योंकि उनकी नाराजगी भी पार्टी आला कमान तक पहुंची और जो हुआ उससे पार्टी आला कमान भी नाराज जो था वो दिखा है, जिसके बाद अब Kuldeep Bishnoi की राहें क्या रहती हैं हरियाणा की राजनीति में, ये देखना दिलचस्प होगा। एक और बड़ी खबर क्यों रुक करेंगे, बड़ी जानकारी आ रही है, वो आपको यहाँ पर बता दें, हिसार से आ रही है। Kuldeep Bishnoi का बड़ा बयान इस बीच आया है। 16 जून को बड़ा फैसला लेंगे बिश्नोई। Kuldeep Bishnoi का हुड्डा पर निशाना, 31 विधायक होते हुए राज्यसभा सांसद नहीं बना पाए। विवेक बंसल बताएं किसका वोट रद्द हुआ, क्यों वो छिपा रहे हैं। प्रवीण संवाददाता हिसार से हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। प्रवीण, Kuldeep Bishnoi का ये बड़ा बयान कि आखिर जिसका वोट रद्द हुआ विवेक बंसल बताएं, साथ ही उन्होंने हुड्डा पर भी बिना नाम लिए ये निशाना साधा है कि घमंड तोड़ना जरूरी था।
जी, आपको बताना चाहूंगा कि विधायक Kuldeep Bishnoi हिसार के सेक्टर 15 में अपने कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए पहुंचे। इस दौरान उन्होंने हुड्डा पर निशाना साधते हुए कहा कि जिनके पास 31 विधायक थे वो भी राज्यसभा सांसद नहीं बना पाए। वहीं साथ ही साथ इन्होंने यह भी कहा कि जो प्रभारी थे, हरियाणा प्रभारी, इनको बताना चाहिए कि रद्द किसका हुआ है वो। तो साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि जो इसमें किसी बड़ा नेता का हाथ शामिल है। जी
जाहिर तौर पर प्रवीण, लेकिन हरियाणा की राजनीति में बड़ा फैसले का जिक्र जो है वो Kuldeep Bishnoi करते दिखे, जिसका ऐलान वो कल करने वाले हैं। फिलहाल क्या कोई सुगबुगाहट है उनकी तरफ से, कार्यकर्ताओं से भी मिले वो?
जी, कार्यकर्ताओं से उन्होंने लगातार 1.5-2 घंटे बैठक की। सभी कार्यकर्ताओं ने अपने अपने विचार रखे और कार्यकर्ताओं ने Kuldeep Bishnoi पर ही फैसला छोड़ा है कि जो आप फैसला करोगे वो हमें मंजूर है। तो स्पष्ट तौर से यही लग रहा है कि जो अभी क्योंकि अभी पीछे इनकी मुलाकात भी मुख्यमंत्री से भी करके आए थे, तो अभी इसमें आंकलन हो सकता है कि या तो बीजेपी में भी शामिल हो सकते हैं या अभी सोच विचार करके कुछ भी कुलदीप ने यही कहा कि नया फैसला जल्दी लेंगे। जी
जाहिर तौर पर प्रवीण, क्योंकि यहाँ पर कई तरीके की संभावनाएं हैं वो यहाँ पर जताई जा रही है, लेकिन कार्यकर्ताओं से उनकी जो मुलाकात हुई उसके बाद फिलहाल कितना जोश कार्यकर्ताओं में भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि होना ना हो 16 तारीख का बड़ा फैसला यहाँ पर Kuldeep Bishnoi लेते दिख सकते हैं।
जी, उन्होंने यही स्पष्ट किया कि आज जो एक कल जो मीटिंग ली थी हिसार के सेक्टर 15 में ली थी और अब वो आदमपुर में जो मीटिंग करके सभी कार्यकर्ताओं से जानकारी लेकर और विचार विमर्श करके नया फैसला लेंगे और इसका खुलासा वो स्पष्ट तौर से 16 जून को ही कोई करेंगे। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया प्रवीण कुमार इस तमाम जानकारी के लिए। आप इस खबर पर नजर बनाए रखें, हम आपसे आगे भी अपडेट लेते रहेंगे। तो 31 विधायक होते हुए सांसद नहीं बना पाए, सीधे तौर पर हुड्डा पर निशाना।